आज हम पढ़ेंगे कक्षा 7वीं का तीसरा चैप्टर, रेशों से वस्त्र तक। पिछली कक्षा में हमने पौधों से प्राप्त प्राकृतिक रेशों के बारे में जाना था, जैसे कपास, पटसन और उनसे वस्त्र बनाने की प्रक्रिया समझी थी। इस अध्याय में हम जंतुओं से प्राप्त रेशों के बारे में पढ़ेंगे। जंतुओं या पशुओं से प्राप्त होने वाले जो रेशे होते हैं उनको हम जांतव रेशे कहते हैं, जैसे ऊन और रेशम। इस अध्याय में हम ऊन और रेशम के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। सबसे पहले है ऊन। ऊन से सर्दी वाले गर्म वस्त्र बनाए जाते हैं। अभी सर्दी का मौसम है, सर्दी के मौसम में हम ऊन से बने हुए वस्त्र पहनते हैं, जैसे स्वेटर, शॉल आदि। ऊन हमें भेड़, बकरी, ऊँट आदि से आदि के बालों से प्राप्त होती है। ऊन प्रदान करने वाले कुछ जंतु हैं हमारे पास, जैसे कि याक, बकरी, ऊँट, अल्पका, लेमा आदि। रेशों से ऊन तक। रेशों से ऊन तक बनाने की जो प्रक्रिया है वो अब समझते हैं। भेड़, बकरी आदि जंतुओं के बाल काटे जाते हैं और उनसे ऊन बनाई जाती है। और यहाँ पर जो भेड़ बकरियों के अलग-अलग हिस्सों के जो बाल होते हैं उनके हिसाब से अलग-अलग ऊनें बनाई जाती हैं। इस प्रक्रिया में बहुत से चरण होते हैं, हम इन चरणों को अभी विस्तार से पढ़ेंगे। सबसे पहला जो चरण है वो है ऊन या बालों की कटाई। देखिए, जो भेड़ या जो भी ऊन देने वाले जो पशु होते हैं उनसे ऊन प्राप्त करने का सबसे पहला जो स्टेप है वो है उनके बालों को उतारना। उनके बालों को उतारने के लिए हम एक काटने वाली जो मशीन होती है उसको शेयरर बोलते हैं, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर कैंची से भी उसके बाल काटे जा सकते हैं। तो पहला जो स्टेप है वो है ऊन या बालों की कटाई। उसके बाद क्योंकि ऊन जो है वो गंदी होती है, बहुत सारे मैल और विभिन्न प्रकार के पदार्थ होते हैं उसके अंदर, तो उसकी सफाई करना ज़रूरी है। तो दूसरा हमारा स्टेप है सफाई या अभिमार्जन। पुराने समय में या फिर छोटे स्केल पे एक बड़े से बर्तन में उस ऊन को डाल के पानी और सर्फ वगैरह से उसको साफ़ किया जाता था। इसको अंग्रेजी में स्कोरिंग कहते हैं। आजकल यह काम मशीनों से या बड़े स्केल पे यह काम मशीनों से बड़ी आसानी से कर लिया जाता है, जिसमें ऊन जो काटा था भेड़ के शरीर से या फिर किसी भी जानवर के शरीर से उसकी सफाई की जाती है। इसके बाद है छटाई या छांटना। इस चरण में रेशों को अलग-अलग गुण के हिसाब से छांटा जाता है, जैसे कि जैसे जो ऊँट की जो ऊन होती है उससे कंबल वगैरह बनाए जाते हैं, जो पुराने टाइम में जो कंबल ओढ़ते थे वो वाले कंबल। उसी तरह से अलग-अलग हिस्सों की जो ऊनें हैं उनसे अलग-अलग चीज़ें बनाई जाती हैं। एक कश्मीर में बकरी के नीचे वाले हिस्से के जो नरम बाल होते हैं उनसे पश्मीना ऊन बनाई जाती है। पश्मीना ऊन से पश्मीना शॉल बनाए जाते हैं जो बहुत ही नरम और गर्म भी होते हैं।
चौथा स्टेप है बर की छटाई। इस चरण में बर को अलग किया जाता है। बर का अर्थ होता है जैसे आपके स्वेटर पे सर्दी के समय में जो रोएँ आ जाते हैं उनको हम बर कहते हैं। तो चौथे स्टेप में बर की छटाई की जाती है, अर्थात बर को हटाया जाता है ऊन से। पांचवा स्टेप है रेशों की रंगाई। इस चरण में जो रेशे होते हैं उनको अलग-अलग रंगों में रंगा जाता है। जैसे आपने देखा होगा कि अलग-अलग रंगों की ऊन आती है, तो ये पांचवें स्टेप में होता है रेशों की रंगाई। एक बार दोबारा से देख लेते हैं सारे के सारे स्टेप। सबसे पहला स्टेप था इसमें ऊन या बालों की कटाई। मशीनों द्वारा ऊन को काटा जाता है उनके शरीर से, भेड़ के शरीर से या फिर जो जानवर उनके शरीर से। दूसरा स्टेप है सफाई करना या अभिमार्जन। तीसरा स्टेप है छटाई या छाटना, अलग-अलग गुणों के हिसाब से ऊनों को छाटा जाता है। तीसरा है बर या रोओं की सफाई या छटाई। और पांचवा स्टेप है हमारे पास रेशों की रंगाई करना। लास्ट स्टेप है रीलिंग या धागा बनाना। इस चरण में रेशों को सुलझाकर, जो रेशे हमने साफ सुथरे करके धो के उनको रंग कर लिया था, उनको सुलझाकर उनके धागे बनाए जाते हैं। धागे बनाने के लिए मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है। तो रेशों से ऊन बनाने तक की प्रक्रिया जो है वो आपको इस चित्र में दिखाई गई है, जिसमें सबसे पहले वाले में स्टेप में ऊन की कटाई हो रही है, उसके बाद उसकी सफाई की जा रही है। ठीक है, एक सफाई जो है पहले वाले इसमें सफाई जो है मनुष्य द्वारा की जा रही है, दूसरे वाले में यही सफाई मशीनों द्वारा की जा रही है, और लास्ट में जो ऊन है उनके धागे जो है उनके यार्न बनाए जा रहे हैं। ये सारे स्टेप्स जो हैं वो रेशों से ऊन बनाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। इसके बाद पश्मीना के बारे में आपको बताया था। पश्मीना कश्मीरी जो बकरियाँ होती है उनके नीचे के हिस्से के सॉफ्ट बालों से बनता है और पश्मीना से शॉल बनाए जाते हैं। ये आपको कश्मीर में या फिर पूरे भारत में बड़े आसानी से मिल जाते हैं। ये शॉल बहुत ही गर्म होते हैं और हल्के भी होते हैं। इसके बाद जो दूसरा जांतव रेशा है हमारे पास इस चैप्टर में वो है रेशम, जिसको इंग्लिश में सिल्क कहा जाता है। रेशम भी एक जांतव रेशा है जिसे रेशम के कीड़े से प्राप्त किया जाता है। रेशम को प्राप्त करने के लिए रेशम के कीड़े पाले जाते हैं और रेशम के कीड़ों को पालने की जो विज्ञान है उसको हम रेशम पालन या फिर सेरीकल्चर के नाम से भी जानते हैं। रेशम के कीड़ों को सहतूत के पौधे या पत्तों पर पाला जाता है और ये जो रेशम के कीड़े हैं ये सहतूत के पत्ते खाते हैं, इसलिए इनकी जो खेती की जाती है वो सहतूत के जो बाग होते हैं या सहतूत के जो पौधे या पत्ते होते हैं उन पर इनकी खेती की जाती है। रेशम की खोज बहुत पुराने समय में चीन में हुई थी। ये सवाल कई बार पूछा जाता है कि रेशम की खोज कहाँ पर हुई थी, तो रेशम की खोज चीन में हुई थी। रेशम के बारे में जानने से पहले हमें कीट, जो रेशम का कीट होता है या रेशम का जो कीड़ा होता है उसके जीवन चक्र को पढ़ना समझना जरूरी है।
देखिए, रेशम के कीट जो है उसका जीवन चक्र कुछ इस प्रकार से चलता है। सबसे पहले जो वयस्क रेशम का कीट होता है वो अंडे देता है, अंडे से लार्वा बनता है, लार्वे से कोकून बनता है। कोकून वो स्टेज होती है जब लार्वा अपने मुंह से निकलने वाला जो रेशा है उसको अपने चारों ओर लपेट लेता है, इसको हम कोकून कहते हैं। यही वो स्टेप है जहाँ से रेशम का जो धागा है या रेशम का जो रेशा है वो हमें प्राप्त होता है। इसके बाद की अगली स्टेज है कोकून से जब वो रेशम का कीट बाहर निकलता है तो प्यूपा बनता है और प्यूपा से वो डेवलप होके एक अडल्ट या फिर वयस्क रेशम कीट बन जाता है और फिर से वो अंडे देने लायक हो जाता है। ये उसका पूरा एक जीवन चक्र है। आइए इसी को एक चित्र से समझते हैं। सबसे पहला जो स्टेप है वो यहाँ पर है। देखिए, वयस्क जो रेशम का कीट है वो अंडे देता है, अंडे से लार्वा बनता है। लार्वा, ये लार्वा वाली ही स्टेज है। लार्वा जो है वो अपने चारों ओर रेशम का जो रेशा है उसको लपेट लेता है। उस स्टेज को हम कोकून कहते हैं और इसी स्टेप से ही रेशम निकाला जाता है। फिर वो आगे डेवलप होके जो है वयस्क रेशम का कीट बन जाता है और फिर से अंडे देने लायक हो जाता है। रेशम के कीट का ही जीवन चक्र है। इस पिक्चर के अंदर भी वही सारी चीज़ें इसमें बताई हुई हैं। यहाँ पर भी जो ये वाला स्टेज है प्यूपा या कोकून, जिसके अंदर देखो आपको यहाँ दिखाया भी हुआ है कि रेशम का जो प्यूपा होता है वो अपने चारों ओर रेशम का जो रेशा है या धागा है उसको लपेट लेता है। यहीं इसी स्टेप से रेशम की प्राप्ति होती है। ये रेशम के कीट का जीवन चक्र है। इसके बाद है कोकून से रेशम हम किस तरह से प्राप्त करते हैं। देखिए, रेशम कीट के जीवन चक्र में लार्वा से कोकून बनने की जो प्रक्रिया है उसमें लार्वा अपने चारों ओर एक रेशे का खोल बना लेता है। वो अपने मुंह से एक रेशा निकालता है और अपने चारों ओर उसका एक खोल बना लेता है और उसके अंदर चला जाता है। यही रेशा जो है वो रेशम बनता है। और आपको यह जानकर हैरानी होगी कि जो रेशम का जो रेशा होता है वो स्टील जितना मजबूत होता है, जितना मजबूत स्टील का तार होता है उतना ही मजबूत रेशम का भी तार होता है। कोकून से रेशम प्राप्त करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है, जो कोकून है जब उसके अंदर जीव है तो उसको उबाल कर या फिर भाप में रखा जाता है, जिससे जो कोकून है वो बाहर का जो कवच है वो अलग हो जाता है और उसके अंदर का जीव मर जाता है। दूसरा स्टेप है, कोकून से जब अडल्ट रेशम कीट निकल जाता है तब उसके बाद जो हम प्राप्त करते हैं उसको उस तरह से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो रेशम कीट से रेशम प्राप्त करने के लिए हमारे पास दो तरीके हैं। पहले तो कोकून को उबालेंगे, कोकून को उबालेंगे तो उसके अंदर का जीव मर जाता है, और दूसरे वाले में हम इंतज़ार करेंगे कि कब उसमें से जो कीट है या जो कीड़ा है रेशम का वो बाहर निकले और उस कवच को वहीं छोड़ दे। तो ये दूसरे वाला तरीका है। इसके अंदर अंदर का जो जीव होता है वो मरता नहीं है, लेकिन इसमें जो रेशम की क्वालिटी होती है वो इतनी अच्छी नहीं आती है। वहीं जो दूसरे वाला जो स्टेप है, ये वाला स्टेप जिसमें जो जीव है वो जिंदा रहता है, मरता नहीं है, इससे जो रेशम हमें प्राप्त होता है उसको हम पीस रेशम कहते हैं। पीस मतलब पीस का अर्थ होता है शांति।
मतलब बिना किसी को मारे रेशम प्राप्त होता है, तो उसको हम कहते हैं peace silk या फिर पीस रेशम, ठीक है। इसके बाद रेशम की रीलिंग, रीलिंग का अर्थ होता है जो रेशम का रेशा हमें प्राप्त हुआ उससे धागा बनाने की प्रक्रिया है। कोकून से प्राप्त रेशम के रेशों से धागे बनाने की जो प्रक्रिया है उसको हम रीलिंग कहते हैं। अभी आपको बताया कि रेशों से धागा बनाने की प्रक्रिया को रीलिंग कहा जाता है। अगर कोकून से प्यूपा को बिना मारे रेशम प्राप्त किया जाता है तो उसे पीस रेशम या फिर peace silk कहते हैं। अभी आपको बताया, अगर दूसरे वाले हिसाब से चलेंगे, जब उसके अंदर वाले जीव को बिना मारे उससे रेशम प्राप्त करते हैं तो उसको हम पीस रेशम कहते हैं। पीस इसलिए, पीस का अर्थ होता है शांति, बिना किसी हिंसा के, बिना किसी जीव को मारे उससे रेशम प्राप्त करते हैं, इसलिए इसका नाम है पीस रेशम। यहाँ पे ये हमारा चैप्टर ख़त्म हो गया है। इस चैप्टर में हमने क्या-क्या पढ़ा, हम, हमने इस चैप्टर में जाना ऊन के बारे में और ऊन किन-किन प्राणियों से हमें मिलती है वो हमने देखा। उसके बाद ऊन प्रदान करने वाले जंतुओं के बारे में जाना, ऊन से वस्त्र बनाने की जो प्रक्रिया है उसको समझा, रेशम और रेशम के कीट का जीवन चक्र हमने समझा। उसके अलावा कोकून से जो रेशम तक बनाने की जो प्रक्रिया है वो भी हमने इस वीडियो में जानी है। यहाँ पर ये हमारी वीडियो जो है वो ख़त्म होती है, चैप्टर भी ख़त्म हो गया है। अगर आपको कुछ समझ आया हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।